अयोध्या में प्रभु श्री राम प्राण प्रतिष्ठा समारोह बाईस जनवरी को आयोजित किया गया है। हर तरफ भगवान राम की भक्ति और जयकारे चल रहे हैं। इसी से प्रेरित होकर nagpur की मेहंदी आर्टिस्ट महिला ने एक अलग संकल्प लिया है। सुनीता धोटे नाम की मेहंदी आर्टिस्ट इन महिलाओं के हाथों पर रामायण की घटनाओं की मेहंदी रचा रही है। इस अनोखे पहल की शुरुआत हो चुकी है। सुनीता धोटे ये मेहंदी फ्री में लगा रही है, इसलिए महिलाओं की काफी भीड़ रहती है। मेहंदी से चित्र बनाने में सुनीता धोटे को आमतौर पर आधे से सवा घंटे का समय लगता है। हर दिन पंद्रह से बीस महिलाएं अपने हाथों में मेहंदी लगवा रही होती हैं। अब तक उन्होंने करीब पचहत्तर महिलाओं के हाथों पर राम, सीता, लक्ष्मण का चित्र बनाया है। सुनीता धोटे एक पेशेवर मेहंदी कलाकार हैं और उनके इस अनूठे प्रयास के लिए हर तरफ से प्रशंसा की जा रही है। पूरे देश में राम प्राण प्रतिष्ठा का उत्साह मनाया जा रहा है और लोग अलग अलग तरीके से अपनी श्रद्धा रामलला को अर्पित कर रहे हैं। इस श्रृंखला में मेहंदी आर्टिस्ट सुनीता धोटे ने बाईस जनवरी तक श्री राम जी के पोर्ट्रेट की मेहंदी हाथ पर फ्री में निकाल कर देने का संकल्प लिया है। चलिए जानते हैं इनसे इस संकल्प के बारे में।
एक्चुअली मैंने एक सौ एक का संकल्प किया था संकल्प किया था पर अभी काफ़ी पसंद कर रहे हैं ये सब, उस कारण अभी ज़्यादा हो रहा है। और जब तक बाईस तारीख तक मैं ये निकाल के दूंगी राम जी की प्रतिमा, राम सीता, और उसमें अनेक प्रकार की मूर्तियाँ जो होती है राम जी की, तो कलाकृति मेहंदी के आर्ट साथ में मैं बना के दे रही हूँ कि उसमें केवट की और काफ़ी जो जितने भी है राम जी के पोर्ट्रेट और शबरी के है, राम सीता विवाह है, और लक्ष्मण राम सीता हनुमान प्रसंग है, वो सभी हमने एक्चुअली इसमें लिए हुए हैं पोर्ट्रेट मेहंदी में। और अभी एक सौ एक से तो ज़्यादा ही लोग हो गए, पर मैं बाईस तारीख तक ये बना के देने वाली हूँ लोगों को।
आपका इस संकल्प संकल्प के बारे में कैसे ख्याल आया? आपने कैसे सोचा कि मुझे ये करना है?
मुझे एक्चुअली पोर्ट्रेट बनाना बहुत पसंद है और मैं बचपन से ही राम के तो कम बनाती थी, पर राधा कृष्ण बहुत बनाती थी मेहंदी में। तो मुझे ऐसा लगा कि अभी इतने सालों बाद जब अपना मंदिर बन रहा है तो क्यों ना राम सीता के एक अपने हाथ से एक सेवा भाव हो, और जो मेहंदी लेडीज़ पसंद करती है तो हमेशा पोर्ट्रेट की डिमांड होती है पर मैं नहीं लगा पाती हूँ, तो उस कारण से जिनको राम जी के प्रति प्रेम और ये है, भक्ति है, तो उन लेडीज़ की एक कामना भी पूरी हो जाए कि भाई हमारे हाथ में सुनीता जी ने इतना अच्छा अच्छा पोर्ट्रेट बना दिया राम सीता के। उस कारण मैंने ये थोड़ा सोचा कि एक मेरे हाथ से भी एक भक्ति हो जाए कि मैं एक राम सीता के पोर्ट्रेट बनाऊँ।
जय श्री राम। आज पाँच सौ साल के बाद श्री प्रभु रामचंद्र ये अपने निवास स्थान पे जाने वाले हैं। उस उपलक्ष्य में बाईस जनवरी को ये हमारे लिए दिवाली से कोई कम दिन नहीं है। उस उपलक्ष्य में हमारी सुनीता दीदी ने, जो मेहंदी में एक्सपर्ट है, उन्होंने ये संकल्प किया है कि एक सौ एक सौ एक हाथ में मातृशक्ति के हाथों में राम जी के विभिन्न रूप, जैसे मेरे हाथों में देखा होगा आपने, केवट का रूप निकाला है राम जी का, बेर शब, राम जी शबरी के बेर खाते हुए निकाले हैं, ऐसे विविध उन्होंने राम रूप निकाले हैं। एक ये बहुत अच्छा धार्मिक कार्य है जहाँ वहाँ राममय वातावरण हो रहा है, जो हमारे लिए एक स्वर्ण संधि है कि आज पाँच सौ साल के बाद ये हमें, हमारी जो पीढ़ी है उसके लिए सौभाग्यशाली है कि हम इस इसमें देख रहे हैं कि राम जी अपने घर पे जा रहे हैं। और इसमें सुनीता ताई ने जो संकल्प लिया है वो बहुत बड़ी बात है। तो हमारे सब मातृशक्ति के तरफ से सुनीता ताई को बहुत बहुत धन्यवाद।
जय श्री राम। सुनीता धोटे ने जो एक सौ एक मेहंदी निकालने का उपक्रम किया था, उसी शुरुआत मेरी छोटी बच्ची ग्रीशा नाम की एक लड़की से किया है और उसे वो राम का मन, जो ये बना पोर्ट्रेट बना के दिया था, उसके स्कूल में बहुत फेमस हुआ है। भवन स्कूल में उसका फ़ोटो निकाल के सब बच्चों को दिखाया गया है कि राम के प्रति लोग बच्चे भी इतने जागरूक थे। और ये जागरूकता Sunita Dhote world record, Guinness book world record में भी उन्होंने पचहत्तर आवर्स में काम किया था। उस समय भी पूरे फैमिली ने सपोर्ट करके उनका seventy five seventy five hours continue mehndi का वो जो उपक्रम किया था, उसके बाद में गडकरी साहब के कितने उप, उपक्रम उन्होंने मेहंदी के किए हैं। आज हमारे यहाँ पे लेडीज़ का जो प्रोग्राम रहता है हल्दी कुमकुम का मराठी इसमें, उसके माध्यम से हमारे पूरे बिल्डिंग के महिलाओं ने वो जो राम जी के उसका पूरा मेहंदी निकाला है। और हम उनको सुनीता धोटे को शुभेच्छा देते हैं कि वो हर बार नए नए उपक्रम लाती है और लोगों को जागरूक करती है और देशभक्ति बढ़ाती है, देश और राम प्रेम बढ़ा रही है। ये उपक्रम के लिए मेरी हार्दिक शुभकामनाएं और B C N news को भी मेरी तरफ से अच्छी शुभकामनाएं कि वो अच्छे सोसाइटी में जाके लोगों तक पहुंच के आप अच्छी रियलिटी news दिखाते, इसलिए आपके चैनल को भी मेरी बहुत अच्छी शुभकामनाएं। धन्यवाद।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ प्रकाश शंकलवार की रिपोर्ट।